यार मूड गड़बड़ा रहा है थोड़ा सुबह सुबह।
हम्म मूड काफ़ी गड़बड़ा गया।
और वो बड्डी वाली एक्सपायरी खड़ी है सामने।
<laughs> देखिए कल डेटा पॉइंट भी थे। बाज़ार को गिराने के लिए कल बहुत सारे कारक थे जिसकी वजह से यूएस मार्केट एक हज़ार पॉइंट की रेंज में था मार्केट कल।
हम्म। चार सौ पाँच सौ पॉइंट ऊपर था एक समय।
हाँ मतलब अभी कैलकुलेट साढ़े नौ सौ पॉइंट की रेंज में था। नौ सौ इकतीस आठ सौ पचासी का हाई लगाया है और तीस नौ सौ चौंतीस के लोस था और तीस नौ सौ छियालीस पे बंद हुआ है। डेज़ लो पे जाके मार्केट बंद हुआ है। तो इतनी इतनी ज़बरदस्त वॉलेटिलिटी कारण था कि डेटा पॉइंट्स भी आए हैं। नेटो की मेंबरशिप के लिए दो सदस्यों को मंजूरी दी गई है। ऑयल प्राइस कैप पे और डेवलपमेंट हुआ है। चीन में अनलॉकिंग हो गई है, अब क्वारंटाइन पीरियड कम कर दिया गया है। सब बहुत सारे रीजंस थे जिसने इस मार्केट को गिराया और क्रूड 118 में पहुँचाया है। तो मल्टीपल रीजन से गिरा है। कंज्यूमर सेंटीमेंट और कंज्यूमर कॉन्फिडेंस दोनों यूएस के डिकेड लो पे चले गए हैं। तो उसके हम लोग आगे डिटेल में चर्चा करेंगे नंबर वाइज। तो मार्केट में कल सेल ऑफ़ के लिए रीजंस थे और इसीलिए टेक्नोलॉजी शेयर्स में सबसे ज़्यादा कमजोरी आई है। और आज Q1 का कंफर्म डेटा आएगा, उससे आपको Q2 US की बात कर रहा हूँ उसका अंदाज़ा लगेगा। और आज तीनों बड़े दिग्गज जो सेंट्रल बैंकर्स हैं, Fed chairman, ECB chairman, bank of England के चेयरमैन, ये सब आज अपना ज्ञान देंगे शाम को। तो उस ज्ञान के पहले की जो समरी है इकोनॉमिक्स की, वो ये कंफर्म मान के चल रहे हैं कि 75 बेसिस पॉइंट की हाइक 26 जुलाई को होगी। तो इतना काफ़ी है गिराने के लिए?
हम्म।
क्या और बताएँ?
अभी क्या है, थोड़ा दिन से लग रहा था बस छूट गई, बस छूट गई।
<laughs> नहीं छुट्टी है।
ठीक है, फिर बस पीछे आइए, अब ना छूट जाए, ध्यान रखिएगा। लेकिन अभी एक बड़े शेकआउट की तैयारी बची है। आमतौर पे ये सबको पता है, सब जानते हैं, ये पुल बैक को प्ले कर रहे थे हम लोग, और ये बात हो रही थी हर बार डेटा जब तक कंफर्म नहीं करे। जुलाई का महीना क्यों इंपॉर्टेंट, इसकी बात हो रही थी। और अगर जो ज्यादातर टेक्निकल एनालिस्ट उनसे बात बात करो आप तो लॉजिकली वो चार्ट वार्ट में समझाया भी था किसी ने मुझे, वो एक बड़े शेकआउट की अभी एक तैयारी है, वो शेकआउट के बाद शायद बाजार में पता नहीं आज ही शुरू हो गया क्या, पता नहीं।
काम से
ठीक है, तो ये तो क्यूज खराब है, इसमें तो कोई शक ही नहीं आज, वो तो खैर दिख ही रहा है स्क्रीन हर तरफ।
क्यों खराब? यस यस
एक तो आवाज का बैकग्राउंड कलर लाल है और स्क्रीन भी लाल है, आज तो पूरा ही लाल लाल हो गया। बैकग्राउंड कलर बदल लो ना, व्हाइट व्हाइट कर दो तो थोड़ा न्यूट्रल दिखेगा।
तो इसलिए मैंने यहाँ ग्रीन पहन लिया है। ग्रीन मैंने पहन लिया, उल्टा कर दिया आज।
आ, आपके उससे नहीं होता, वो हर्षदा के उससे होता है, पर ठीक है आप भी ट्राई करो अपनी तरफ से। ग्रीन पहना है इन्होंने, कुछ होगा तो देखा जाएगा, क्रेडिट ले जाएँगे अगर ये ग्रीन का कुछ फायदा मिला।